तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Defense Update पे। तो दोस्तों, मैं आज फिर से आपके लिए एक इंटरेस्टिंग सी वीडियो लेकर आ चुका हूं। तो वीडियो में हम जानेंगे कि उन्नीस सौ बासठ और 2020 में भारत कितना बदल चुका है और अगर आज चीन और भारत के बीच युद्ध होता है तो कौन सा देश किस पर भारी पड़ने वाला है। कुछ खास वजहें मैं आपके सामने रखूंगा और उससे पहले आप हमारे chanel को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों, India Vs China ये आज का मुद्दा बना हुआ है। आज 2020 में स्थिति उन्नीस सौ बासठ से बिल्कुल अलग है, क्योंकि आज भारत चीन से ज़्यादा ताकतवर है और भले ही चीन ज़्यादा प्रोफेशनल होने का दावा करता है या ताकतवर होने का दावा करता है, लेकिन असली ताकत जो है नंबर्स को छोड़ दी जाए तो वो भारत के पास है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट है उन्नीस सौ बासठ से आज स्थिति बिल्कुल उल्टी है। उन्नीस सौ बासठ में चीन ने धोखे से भारत पर हमला किया था और उस समय भारतीय सेना जो है पहाड़ी इलाकों में लड़ने के लिए तैयार नहीं थी, ना ही भारतीय सेना के पास हथियार थे और ना ही वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर इतना मजबूत था। लेकिन आज स्थिति में जमीन आसमान का अंतर है। और दोस्तों, उन्नीस सौ बासठ में भी चीन के सात सौ सैनिक मारे गए थे और भारत के एक हज़ार जवान शहीद हो गए थे और बजाय कि नहीं हथियारों के भारत ने फिर भी चीन को अच्छा मुंह तोड़ जवाब उस समय में भी दे दिया था। और दोस्तों, भारतीय सेना के अगला पॉइंट है भारतीय सेना के जो आगे नहीं टिकेगा चीन, क्योंकि जैसे कि आपको पता ही है कि भारतीय सेना विश्व में सबसे सर्वश्रेष्ठ और हौसले वाली सेना है, ऐसा दुनिया मानती है। मैं ये अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ और मैं तो मानता ही हूँ, परंतु लोग फिर कमेंट करते हैं उल्टे सीधे। तो दोस्तों, और युद्ध में चीनी सेना को भारत के आसपास जो है इंडियन आर्मी वो नहीं फटकने देगी। और तीसरा पॉइंट है इस वीडियो का, परमाणु हथियारों से लैस होना भारत का, लेकिन नो फर्स्ट की पॉलिसी भी इस्तेमाल करते हैं दोनों देश। युद्ध में दोनों ही देश परमाणु हथियारों के जखीरे का इस्तेमाल करने से बचेंगे। ऐसे में चीन ये भी नहीं भूल सकता है कि आज भारत जमीन, हवा और जल तीनों से जबरदस्त परमाणु हमला चीन पर कर सकता है। और आज भारत के पास तरह तरह की पाँच हज़ार से आठ हज़ार किलोमीटर तक मार करने वाली बेस्ट मिसाइलें हैं। और दोस्तों, बात करें चीन की, तो चीन के पास कुछ खास मिसाइलें नहीं हैं जो भारत को नुकसान पहुंचा सकती है और भारत के परमाणु हथियार चीन से ज़्यादा ताकतवर है क्वालिटी में, क्योंकि उनको ले जाने की क्षमता भारत के पास ज़्यादा अच्छी है। और दोस्तों, चौथा पॉइंट है इस वीडियो का, वायुसेना में भी भारत मजबूत है। भारत के पास दो सौ सत्तर फाइटर जेट हैं और अड़सठ के पास ग्राउंड अटैक फाइटर जेट हैं, जिनमें मिराज टू थाउजेंड और सुखोई थर्टी एम के आई जैसे बेस्ट फाइटर जेट हैं। भारत ने हवाई पट्टियों का वहां पर निर्माण कर लिया है और भारत की वायुसेना पूरी क्षमता से जबरदस्त तरीके से वहां पर हमला करने में सक्षम है। और दोस्तों, पांचवा पॉइंट है इस वीडियो का, भारत के फाइटर जेट ज़्यादा इफेक्टिव होंगे चीन के ऊपर हमला करने में। भारत के पास Sukhoi thirty M K I, Mirage two thousand और Sukhoi thirty M K I multi role fighter jet है और चीन के पास केवल जे टेन जे टेन और जे इलेवन जैसे कम क्षमता वाले फाइटर जेट हैं। क्योंकि अमेरिका ने, अमेरिका से मिलती चुनौती के कारण चीन का ध्यान साउथ चाइना सी में रहता है, तो ऐसे में ये उसका छोर है, ये कमज़ोर है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम अपने छठे पॉइंट की। तो छठा पॉइंट ये है कि तिब्बत में चीनी जो लड़ाकू विमान है उनको वहाँ पर नुकसान है, क्योंकि ज़्यादा ऊंचाई की वजह से चीनी विमान फुल पेलोड के साथ वहाँ पर उड़ान नहीं भर सकते हैं और ना ही उनके पास ऐसा कुछ खास एक्सपीरियंस है। वहीं भारत अपनी पूरी क्षमता से वहाँ पर हमला करने में सक्षम है, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर जो चीन के हवाई अड्डे हैं वे भी कम हैं और चीन के जो पायलट हैं वे भी भारतीय जवानों की तरह फुल्ली ट्रेंड नहीं हैं। दोस्तों वियतनाम से युद्ध हार चुका है चीन, ये इस वीडियो का सबसे अहम और लास्ट पॉइंट है। कंबोडिया में जो वियतनाम के सैन्य हस्तक्षेप के बाद जवाब में चीन ने उन्नीस सौ उनासी में युद्ध तो छेड़ दिया था चीन के खिलाफ, परंतु अपनी हार को देखते हुए पीएलए वहां से भाग गई थी, क्योंकि वियतनाम की सेना अमेरिका से युद्ध लड़ लड़कर वहां पर ज़्यादा अनुभवी हो गई थी और वो चीन पर भारी पड़ने लगी। तो ऐसे में वहां पर चीन को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ और चीन अपनी हार को देखते हुए वहां से भाग खड़ा हुआ। और इस युद्ध के बाद चीन ने कुछ खास बड़ा युद्ध नहीं लड़ा है, उसने केवल अपने देश में हांगकांग में चल रहे प्रदर्शनों को ही शांत किया है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी, चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। Thank you very much watching video.